बात करने वाले हैं मीम cryptocurrencies के बारे में और बात करना जरूरी है और हम पहले से सीजन लोड होने से पहले आपके साथ डिस्कस कर चुके हैं। जिन लोगों ने पहले ही मीम में एंट्री बना ली होगी वो डेफिनेटली सभी मीम से मोस्टली अच्छे प्रॉफिट में चल रहे होंगे। क्यों? क्योंकि सभी मीम क्रिप्टोज भयंकर वाले पंप हो रहे हैं, इतने भयंकर पंप हो रहे हैं कि आप इमेजिन भी नहीं कर सकते। और पीछे का अगर हम डेटा देखें तो आज हम टॉप टू मीम crypto की बात करेंगे। आप देख रहे हैं फ्लॉकी इनू बहुत अच्छा पंप हुआ है, ऑलरेडी एक लाख साठ हजार, एक लाख सत्तर हजार परसेंट पंप हुआ है। लेकिन दो मीम crypto और हैं जो अभी रिसेंटली नए आए हैं और जिनका एक डेढ़ साल के अंदर मार्केट के अंदर काफी ज्यादा कुछ हुआ है, है ना। बहुत सारे लोग समझ गए होंगे कि हम किन crypto के बारे में बात करने वाले हैं। तो पहली जो crypto है इस लिस्ट के अंदर आप देख रहे होंगे ग्रीनरी मार्केट के अंदर बनी हुई है, तो ग्रीन से ही जुड़ा हुआ कुछ कॉइन है और उसका नाम है pepe. pepe भी पूरा बुलिश यहाँ पे ग्रीन और रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है। रुकने का नाम इसलिए ले रहा है क्योंकि पांच जीरो के साथ pepe ने अपना नया ऑल टाइम हाई लगा दिया आज भी 76 का। पांच जीरो के साथ 76 के नए all time high. Daily meme crypto currencies market में नए ऑल टाइम हाई लगा रही है, डेली चांद पे जा रही है मीम cryptocurrencies. और pepe अभी मैं करंट लेवल की बात करूं तो 0.5 टाइम 0.71 का लेवल है। एक जीरो किल करने के लिए बड़ा बेताब है pepe, यहां से एक जीरो किल हो सकता है और pepe भी आपको चार जीरो वाले दर्शन करा सकता है डॉलर्स में। लेकिन उसके लिए थोड़ा सा वेट कीजिएगा, करेक्शन कभी भी आ सकता है क्योंकि pepe की कीमतें 700% बढ़ गई हैं पिछले 15-20 दिन के अंदर। 700% प्राइस बढ़ चुके हैं pepe के। और pepe की जहां तक बात करें, अप्रैल में आया था, Binance पे लिस्टिंग हुई अप्रैल में जब आया था बड़ी हाइप चल रही थी, Twitter एक्स पे इतना ज्यादा ट्रेंड हो रहा था और Binance ने इसको इंस्टेंट लिस्ट किया अपने प्लेटफॉर्म पे और उसके बाद डाउन गया pepe जैसा प्रेडिक्शन रहा था। लेकिन नो डाउट बुलरन जैसे ही स्टार्ट हुआ है pepe ने अपनी पावर दिखाना शुरू कर दिया है। सब कहीं ना कहीं Support है वेल्स का और वेल्स का हाथ कहीं ना कहीं pepe के सिर पे। क्यों? क्योंकि pepe 12,000% पंप हो चुका है और 12,900% यानी 13,000% जंप हो चुका है पिछले कुछ महीनों के अंदर, है ना। हालांकि उससे पहले भी पंप हुआ था पिछले कुछ महीने तो pepe एक ही रेंज में चला है और ये जो पंप आया पिछले पंद्रह बीस दिन के अंदर इसने pepe के नंबर और ह्यूज कर दिए हैं, 13,000% की रैली। इतना ही नहीं, दूसरा crypto और भी ज्यादा भयंकर पंप हो रहा है, है ना। वो तो pepe से भी भयंकर पंप है और pepe अभी रिसेंटली Bonk ने pepe को पीछे कर दिया था पंप करके, लेकिन pepe आज फिर से पंप कर, कर रहा है कल से और pepe फिर से आ गया है मार्केट कैप के मामले में आगे, रैंक के मामले में आगे। तो टॉप 50 में आ चुका है pepe, 43 44 के अराउंड pepe की रैंक आ चुकी है। अब देखो मीम crypto कहां पहुंच गए हैं, टॉप 50 में पहुंच गए हैं। और दूसरी तरफ Bonk की बात करूं थोड़ा 50 से ऊपर है, 53 पे इसकी रैंक है। और Bonk की तो बड़ी गजब की परफॉर्मेंस रही है।
क्योंकि आज भी ये 35% पंप कर रहा है सोलाना इकोसिस्टम का कॉइन। एक सबसे बड़ा प्लस पॉइंट रहा है सोलाना का 2023 में भयंकर पंप करना, 1000% की रैली दिखाना। वही सोलाना का पंप करना सोलाना इकोसिस्टम को इतना ज़्यादा बूस्ट किया है। हर कॉइन सोलाना इकोसिस्टम का अच्छा पंप हुआ है। तो Bonk 35% Bonk की प्राइस बढ़े हुए हैं और Bonk के नंबर अब पहुंच गए हैं पिछले एक साल के अंदर कितने, 37,800%। थोड़ा सा अगर और पंप आता है तो Bonk भी इस टाइम पे अपने नए ऑल टाइम हाई के ऊपर चल रहा है। मीम cryptocurrencies pepe नए ऑल टाइम हाई पे चल रहा है, Bonk नए ऑल टाइम हाई पे चल रहा है। Bonk ने दिसंबर में ही लगा दिए थे नए हाई, अब दो महीने बाद फरवरी मार्च के अंदर फिर से नए हाई लग रहे हैं Bonk के, तो रुकने का नाम नहीं ले रहा है। और 37,000% Bonk पंप हो चुका है और 13,000 pepe। टोटल अगर हम देख लें तो 50,000% ये दोनों कॉइन ही पंप हो चुके हैं। जो अगर हम बहुत सारे ओल्ड कॉइन्स को भी मिला दें वो भी इनके मुकाबले नहीं है, ठीक है। This is the reality of meme cryptocurrency. तो बाकी जो अपडेट रहेंगे इन क्रिप्टोज को लेके वो नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। किसी भी crypto में आप इन्वेस्ट कर रहे हैं तो रिसर्च करें, वो बहुत ज़रूरी है। बिना रिसर्च के कुछ ना खरीदें। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।